मकर रासी वालों का आजी का रासी फल यानी की दो दिसंबर दो हजार बिस का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ दो दिसंबर दो हजार बिस के पंचांग के बारे में आज तिथी है दूतिया नक्षत्र है म्रिग सिरा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है बुद्धवार आज के दिन सुर्य उदय का समय है छे बज के संताबन मिनट में सुर्य अस्त का समय है पांच बज के तईस मिनट में रितू है हे मन्त आजी का दिन काल है दस घंटे 26 मिनट 17 सिकेंड का महिना है मार्ग सिर्स आजी के दिन शुभ समय नहीं है अशुभ समय शुरू होता है 11 बज के 49 मिनट एम से 12 बज के 31 मिनट पी एम तक राहु काल सुरू होता है 12 बज के 10 मिनट पी एम से 1 बज के 28 मिनट पी एम तक दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आजी का पंचांग इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें इस वीडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें मित्रों सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके प्रेम शंबंध के बारे में दोस्तों प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत जियादा बिहतर और सांदार है आने वाले शमय के दौरान अगर आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो मुलाकात के दौरान आपका प्रेम शंबंध बहुत जियादा रोमांचक और बिहतर होगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान आप में से जो भी जातक जो भी दर्सक अपने कामकाजि में अपने काड़े अच्छित्र में कोई भी पडिवर्तन कोई भी बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन के दृष्टी कौन से आपका समय आपका साथ नहीं देगा आने वाले शमय के दोरान अपने कामकाजि में अपने काड़े अच्छित्र में आपको शाबधाने और एकागरता के साथ आपको आगे बढ़ेना होगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान आप अपने कामकाज में अपने काड़िय च्छित्र में कोई भी लापडवाही करते हैं तो आपका शमय आपका भाग्य आपका शाथ नहीं देगा वैसे अगर आपके दामपत्ते जीबन की बात करें तो दामपत्ते जीबन के दृष्टी कौन से भी आपका शमय बहुत जियादा बिहतर और शांदार है मित्रों आने वाले शमय के दौरान अगर आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या रहता है तो उस पड़ेशानी में सबसे पहले आपके जीबन साथी का साथ आपके जीबन साथी का सपोर्ट आपको बहुत जियादा मिलेगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले शमय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका भग्यसाली रंग और भग्यसाली अंक क्या है मित्रों आने वाले शमय के दौरान आपके लिए भग्यसाली अंक है छे यनी की सिक्स आने वाले शमय के दौरान आपके लिए भग्यसाली रंग है पारदर्सी और गुलाबी दोस्तों आज अपने समय को बहतर और शांदार बनाने के लिए आपको करना क्या है कि गाई को गुर खिलाना है अगर आप ऐसा करते हैं इस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला शमय बहुत जियादा बहतर और शांदार होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें इस वीडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दें धन्यवाद